शुरुआत में हम कुछ लोगों के चिलाने की आवाज सुनते हैं जो की असल में गिलगड़ा रहे थे और हमें स्क्रीन पर एक वोड देखने को मिलता है जिसमें ये लिखा था कि मैं पूरी दुनिया की भूग खत्म करना चाता हूँ आदे भूके लोगों को मार कर दूसरे भूके लोगों को खिला के उनका पेड भर के जो की बहुत ज़्यादा डारावना कोड था अब यहाँ पर एक आदमी एक औरत को मार चुका था जिसके बदले में उसे खाने को मिलता है ये आदमी गिल्टी तो था लेकिन फिर भी खाना का रहा था वो पीछे पलटता है तो वही लेडी मरी हुई पड़ी होती है जिसके चेहरे से खुन बाहर आ रहा था ये आदमी यहाँ पर एक चेंबर में था जहाँ पर स्पीकर से आवा जाती है और जू की पर नम का ये आदमी उस लेडी को गसिट कर ले जाता है और अभी अभी जिस लेडी को उस आदमी ने माना था वो और कोई नहीं बलकि उसकी ही वाइव थी और बस यहीं से शुरुआत होती है इस मूवी की अभी हाँ पर तीन यंग्स्टर्स फ्रीडम नाम के एक बंद पढ़ हुए टाउन में जा रहे थे बेक एक कॉमिक लिखता था और केंडिस बेक की गर्फरेंड थी और जीमी बेक का भाई था फ्रीडम नाम के इस टाउन में बहुत पहले माइनिंग मिल्स हुआ करती थी फिर एक दिन एक हाथसा हुआ जिससे की ये मिल्स या यू के तो खदाने जमीन में ही डेह गई तब से ये टाउन बंद पढ़ा है लेकिन लोगों के अकोर्डिंग इस टाउन में एसे बच्चे रहते हैं जो की इन खदानों की गहरी खानों में रहते हैं और इनसानों को मार कर खाते हैं लेकिन ये बस टाउन के दुआरा बेलाए गई अफवा थी बेक एक थिलर नावल लिख रहा था और इसी के चलते हैं वे इस फ्रीडम टाउन में जा रहते बट जब ये एक सन के पीछे जाता है लेकिन केंडिस उसे मना कर देती है क्योंकि इस टाउन में पहले से ही बहुत ज़्यादा अफवाय फैली हुई थी अब यह तीनों अपनी टुटी हुई कार को लेकर एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहां पर केंडिस फ्रेश होती है जिसके बाद में य पूरी हो जाएगी तो वो दोनों शादी कर लेंगे जब यह टाउन पहुचते हैं तो टाउन पहुचते पहुचते शाम हो जाती है और यह टाउन पूरी तरह से खाली था फिर जैमीनी एक अबेंडन घर में चला जाता है जिसे बुलाने के लिए केंडिस और बैक भी उस के अंदर चले जाते हैं लेकिन सड़ली कोई परसन महाँ पर आता है और केंडिस की कार चुरा कर वहां से ले जाता है क्यूंकि केंडिस ने कार की चाबी कार में छोड़ दी थी और अब ये तीनों यहां पर इस खाली पड़े टाउन में फस चुके थे इन सबी के पास फोन त पाता क्यूंकि वहां पर नेटवर्क बहुत कम आ रहा था केंडिस उस घर के अंदर कुछ चेक करती है और उस घर की विंडो से उसकी कार दिखाई देती है केंडिस बाहर आकर बेक कोई बताती है कि अभी अभी उसने उसकी कार को देखा है लेकिन सड़नली पीछे से कोई उसके सीर पर मार कर उसे वहां से घसीटता हुआ कार की डिक्की में डाल देता है और ऐसा करते हुए उसे बेक देख लेता है बेक केंडिस की मदद करने के लिए भागता है लेकिन तब तक देर हुजगी थी ये आदमी वही जू की पर था जो की मूवी की स्टार्टिंग मे दिखाया गया था वो बैक को एक इलेक्ट्रिक रोट से शौक देता है और फिर फाल एक्स्टिंग्विशन से CO2 गेस उसके उपर छोड़ कर उसे और केंडिस को दोनों को ले जाता है केंडिस को जब होश आता है तो वो एक पिंजरे में बंद थी और ये पिंजरा एक बंद पड़े हुए रूम में था बैक की हालत तो इससे भी ज़्यादा कराब थी उसे तो उपर से नीचे तक किसी ने टेप से लपेड दिया था अब अगेन स्पिकर से कोई परसन बोलता है और वो उनका विलकम करता है वो ये बताता है कि ये दोनो एक स्कूल में है और वो आदमी यहां का प्रिंसिपल है प्रिंसिपल माइक में अजीब अजीब बाते कह रहा था जैसे कि कोई परसन खाने के लिए कुछ भी कर सकता है मतलब कि कोई इनसान खाने के लिए किसी भी हर्त तक जा सकता है वो मर भी सकता है और किसी को खाने के लिए मार भी सकता है केंडिस उस आदमी की बातों से परेशान होकर वहाँ पर लगावा CCTV केमरा देख लेती है और वो उसे तोड़ देती है जिसके बदले में स्पीकर से बस सही आवा जाती है कि केंडिस को इसके बदले में और कठोर सजा मिलेगी यहाँ पर बैक खुद को टेप से आज़ाद कर चुका था बैक को यहाँ पर नोरा नाम की लड़की मिलती है जो कि उसे ही बताती है कि वो और उसके पिताजी दोनों को यहाँ पर केद कर लिया गया है and suddenly यहाँ पर zoo कीपर आकर बेक को पानी का ग्लास ओफर करता है और उसे खाने का लालज देता है लेकिन वो उसे खाने के लिए कुछ भी नहीं देता जू कीपर एक डॉर को अनलोक करता है जिसमें बेक ये देखता है कि एक आदमी वहाँ पर अल्रेडी बेटा हुआ है बेक उस आदमी से पूछने की कोशिश करता है कि वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं और उनके साथ यहाँ पर क्या होने वाला है वो अकेला बेठा हुआ आदमी बेक कोई बताता है कि प्रिंसिपल उन्हें यहाँ पर भूका और प्यासा रखता है वो उन्हें कई दिनों तक खाना नहीं देता और खाने के बदले में उन्हें एक दूसरे से लड़ाई करनी होती है इस खाने की लड़ाई में उन्हें सामने वाले को मारना होता है जिसके बार में उन्हें खाना मिलता है और फिर यही प्रक्रिया वापिस होती है उन्हें हफ्तों तक भूखा रखा जाता है और फिर खाने के लिए उन्हें लड़ाई करनी पड़ती है वो आदमी बेक को ये बताता है कि वो यहाँ पर कई हफतों से है और वो अभी तक यहाँ पर 6 से भी ज़्यादा लोगों को मार चुका है जिसमें उसकी पत्नी भी शामिल है मतलब कि इस आदमी ने खानने के लिए अपने पत्नी तक को मार डाला फिर यहाँ पर जूगी पर खाना लेकर पहुशता है वो प्रिंसिपल माइक में ये अनाउंस करता है कि उन्हें खाना तभी मिलेगा जब उन दोनों में से कोई एक दूसरे को मार दे बैक लड़ाई करना नहीं चाता था लेकिन प्रिंसिपल उस से कहता है कि वो अगर लड़ाई नहीं करेगा तो इस आदमी से लड़ने के लिए वो केंडिस को भेज़ देगा मतलब कि बैक की जगे इस आदमी से केंडिस लड़ेगी जिसे सुनने के बाद में बैक लड़ाई के लिए रेडी हो जाता है लेकिन ये आदमी तो लड़ाई के लिए उतावला हो रहा था या यूं कहे कि ये खाना खाने के लिए उतावला हो रहा था ये आदमी कई हफतों से भूका था और खाने के लिए कुछ भी कर सकता था शुरुआत में बैक इस आदमी को नहीं मानना चाता था लेकिन ये आदमी खाने के लिए कुछ भी कर सकता था और किसी भी हद तक जा सकता था ये आदमी बैक को मानने की कोशिश करता है और अपने self defense में बेक उस आदमी के हाथ के पंजे को एक बड़े से चाकू से काड़ देता है और फिर दूसरा वार वो इसके गर्दन पर करता है जिससे कि ये आदमी मर जाता है और बेक इस लड़ाई को जीत लेता है बेक की इस जीत के reward में प्रिंसिपल उसे खाने के लिए देता है लेकिन बेक ऐसा खाना नहीं खा सकता था और वो ये खाना जू की पर के उपर फेक देता है ये सभी लोग जहां पर बन थे ये फ्रीडम टाउन का एक हाई स्कूल था और प्रिंसिपल केंडिस के पास वाले रूम में ही था जिसे केंडिस एक होल के जरिये देख सकती थी केंडिस को यहाँ पर कई हफते हो चुके थे और उसे खाने के लिए कुछ भी नहीं मिला था केंडिस इतनी ज़्यादा भूकी थी कि वो कौकरोच को ही खा लेती है और उसे ऐसा करता हुआ देख नोरा वहाँ पर आती है और केंडिस को पानी पिलाती है प्रिंसिपल केंडिस में नोरा को केंडिस की हेल्प करता हुआ देख लेता है और उसे ले जाकर एक रूम में छोड़ देता है जहां पर एक आदमी को लाए जाता है या यूँ कहें कि आदमी की रूप में एक जानवर को छोड़ा जाता है वो आदमी नोरा को उठा कर दिवार पर इतनी जोर से पटकता है कि उसका सिर्फट जाता है और नोरा का खेल यही पर खत्म हो जाता है जिसके बाद में ये आदमी नोरा के मास को चाटने लगता है केंडिस को कई हफ़तों से खाने के लिए नहीं मिला था और खाने के बदले में उसे लड़ाई करनी थी जिसके बदले में जू की पर एक खतरनाक औरत को वहाँ पर केंडिस से लड़ने के लिए छोड़ता है और मारने के लिए उसे एक केची मतलब की सिजर दे देता है और यहाँ पर बैक के पीछे वो आदमी पढ़ जाता है जिसने की अभी-भी नोरा को मारा था और वो अब बैक को मारने वाला था जिससे बचने के लिए बैक वहाँ से भागने का रास्ता ढून रहा था और फिर सड़नली बैक केंडिस के रूम में पहुच जाता है उस आदमी से बचते हुए केंडिस बैक को यह कहती है कि प्रिंसिपल पास वाले रूम में ही है और उसके पास केमरे तो कई सारे हैं लेकि मोनिटर एक ही है वो एक टाइम पर बस एके केमरे पर नज़र रख सकता है केंडिस और बैक एक दूसरे से ये बाते करते हैं कि यहाँ पर कई सारे लोग फसे हैं और उनके बचने का कोई भी रास्ता नहीं है उन्हें जल्दी मार दिया जाएगा अब यहाँ पर जू कीपर आता है केंडिस की जीत पर उसे एक पिज़ा का स्लाइस देने के लिए लेकिन बैक उस पिज़ा स्लाइस को पहले ही खा लेता है क्योंकि वो कई जादा दिनों से भूका था Candice Zoo की पर से कहती है कि वो उसके लिए एक और पीजा का स्लाइस ला कर दे जिसके बदले में वो उसके लिए कुछ भी कर सकती है कुछ भी से मतलब है कुछ भी Zoo की पर कुछ देर सोचता है लेकिन प्रिंसिपल उसे बुला लेता है जिसके बाद में Candice बैक पर बहुत ज़्यदा नाराज होती है क्योंकि वो उसका पीजा का स्लाइस खा चुका था और यहाँ पर हम ये देखते हैं कि इनसान खाने के लिए कुछ भी कर सकता था Candice पूरी तरह से खाने के लिए पागल हो चुकी थी वो बैक के पैट में से वापस खाना निकलाती है वो उसके मूँ में उंगली डालती है और उसे उल्टी कलवा कर उसके पैट से निकला हुआ पीजा खा लेती है जिसके बाद में बैक उस मरी हुई औरत के पैट में से सीजर निकालता है और उसे एक दिवार में जाकर चेक करता है अब यह सीन कट होकर उसी रेस्टराइट पर आ जाता है जहाँ पर केंडिस और बाकी के लोग गए थे उस रेस्टराइट में एक डिटेक्टिव आई हुई थी और वो Candice और बाकी लोगों के बारे में पूछ रही थी क्योंकि इन सभी को गायब हुए एक महीने से जादा हो चुका था और उनकी कोई भी कवर नहीं थी फिर वहीं रेस्टोरेंट में बेटा हुआ एक बुड़ा आदमी डिटेक्टिव को यह बताता है कि उसने उन तीनों बच्चों को देखा है और वो आदमी उस डिटेक्टिव को उस जगह पर ले जाता है जहां पर उसने उन्हें आखरी बार देखा था इधर स्कूल के अंदर बैक और केंडिस के पास में जू कीपर खड़ा हुआ था और बस वो केंडिस को ही देख रहा था शायद जू कीपर को केंडिस की बात समझ में आ चुकी हो और केंडिस भी इस बात का फायदा उठाती है वो जू कीपर से खाने के लिए कुछ मंगवाती है लेकिन वो उसकी नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है जो सिजर बैक को मिली थी वो उससे रोज दिवार में होल बना रहा था जिसकी खबर उसके और केंडिस के लावा किसी को नहीं थी जब बैक दिवार में होल करता था तब केंडिस वहाँ पर पहरा देती थी फिर केंडिस बैक को ये बताती है कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है और वो प्रेगनेंट है केंडिस बहुत ज़्यादा कमजोर हो चुकी थी क्योंकि उन्हें बहुत टाइम से खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया गया था अब यहाँ पर जो आदमी डिटेक्टिव को लेकर आया हुआ था वो ही प्रिंसिपल था जिसका असली नाम था एजविक प्रिंसिपल डिटेक्टिव को स्कूल में ले जाकर उसे एक हैमर से मार कर उसे बहुच कर देता है और उसे एक दूसरे भूख के आदमी के सामने लाकर छोड़ देता है उससे लड़ने के लिए और यह भूख का आदमी था नोरा का फादर जू कीपर उस डिटेक्टिव और उस आदमी को रोड़ देता है एक दूसरे से लड़ने के लिए लेकिन डिटेक्टिव यह समझ नहीं पाती कि यहाँ पर चल क्या राता और उसे यहाँ पर क्यों छोड़ा गया है फिर अगेन बेल रिंग होती है जिसके बाद में दोनों खाने के लिए और जान बचाने के लिए एक दूसरे से लड़ते हैं यह आदमी डिटेक्टिव के मूँ में एक रोड़ को घुसा कर उसे खत्म कर देता है और अपनी मिल को एंजोई करता है हम यह देखते हैं कि बेक्ट दिवाल में पुरी तरद से होल कर चुका था वो दोनों बस बाहर निकलने ही वाले थें कि प्रिंसिपल को पता लग जाता है कि उनका कुछ प्लान है वो उन दोनों को पानी देने के बाहने आता है जिसमें की निंद की दवाई मिली हुई थी जिसे पीने के बाद में दोनों भेश हो जाते हैं और जब बेक को होश आता है तो वो एक रूम में होता है जहां पर उसके भाई जेमिनी को कई हफतों से भूखा रखा गया था जू की पर जेमिनी को खाना दिखाता है चुकि वो कई हफतों से भूखा था और वो खाने के लिए कुछ भी कर सकता था जिसके बाद में वो जेमिनी को एक गन देता है जिसमें एक ही बुलिट थी जिससे कि जैमीनी अपने भाई को मार कर अपना खाना खा सकता था लेकिन वो ऐसा नहीं करता और वो अपने भाई को मारने के बजाए खुद के ही जान ले लेता है जिससे कि इस लड़ाई में कोई नहीं जीतता और दोनों कोई खाना नहीं मिलता फिर प्रिंसिपल बेक को दूसर रूम में डाल देता है जहाँ पर और भी ज़्यादा लोग केट थे अगेन बेक की फाइट होती है और वो वापस से फाइट जीट जाता है क्योंकि वो कराटे में ब्लेक बिल्ट था प्रिंसिपल मौके का फाइदा उठाता है और वो केंडिस के पास जाकर उसे फिजिकल एब्यूस करने लगता है लेकिन केंडिस उसे चेल से मार कर वाँ से भाग जाती है बेक भी अपने आपको बचाने की कोशिश करता है और वो पिंजरे के अंदर से ही जू कीपर को पकड़ता है लेकिन जू कीपर को पकड़ने की कोशिश में उसका हूड उसके उपर से उतर जाता है और सभी को ये देखने को मिलता है कि जू की पर कोई आदमी नहीं बलकि एक उजली हुई ओरत है जो कि अपने आपको हर टाइम डखे ओवे रहती है अब प्रिंसिपल मतलब की एजविक एंट्री लेता है और वो ये बताता है कि जब फ्रीडम टाउन में ख़दाने जमीन में दसने लगी थी तो वो अपनी बीवी और अपनी बच्ची के साथ में भाग रहा था लेकिन उसके कार एक गहरे गड़े में जा गिरी और तीनों उस गड़े में ही फस गए उस गड़े में वे तीनों हफ़तों तक रहे उनके पास में ना खाने को कुछ था और ना ही पीने के लिए वे कई हफतों तक ऐसे ही फसर है और उन्हें बचाने के लिए कोई भी नहीं आया उस गड़े के अंदर उसने और उसकी बीवी ने अपनी बच्ची को मार दिया और उसे खाकर वे दोनों जिन्दा रहे एजविक किस्मत वाला था लेकिन उसकी बीवी नहीं वो ख़दान में से निकल रहे गेसो की चपेट में आ गई जिससे की उसकी पूरी चमड़ी जल गई और वो ऐसी दिखने लगी अब प्रिंसिपल केंडिस और बैक की फाइट से आता था वो उन्हें गन देता है और वहाँ से चला जाता है केंडिस बहुत ज़्यादा भूकी थी और वो खाने के लिए कुछ भी कर सकती थी वो बैक की तरह फायर करती है जिससे की जूकी पर को ऐसा लगता है कि उसने बैक को मार दिया लेकिन बैक उसे ही उसकी इलेक्टिक रोड से मार दिता है चूकी केंडिस ने उसके उपर फायर नहीं किया था जिसके बाद में केंडिस और बैक यहां से भागने की कोशिश करते हैं और वे दोनों अलग-अलग रास्ते पर जाते हैं चूकी प्रिंसिपल केमरे में उन्हें देख रहा था लेकिन वहां पर एक ही मोनिटर था और वो एक टाइम पर बस एक ही केमरे में देख सकता था बैक गन को लेकर प्रिंसिपल के ओफिस में जाता है उसे मारने के लिए लेकिन प्रिंसिपल बैक को उसके ओफिस में बंद करके केंडिस के पीछे निकल जाता है केंडिस जैसे तेसे इसकूल से बाहर आती है और उसे एक पुलिस की कार नजर आती है केंडिस उस पुलिस की कार से हेल्प मांगती है और उसे रोकती है लेकिन इस कार में पुलिस नहीं प्रिंसिपल था वो केंडिस की तरफ कार लाता है और उसे कार से ठोक देता है यहां पर इस्कूल के अंदर बैक को यह याद आता है कि प्रिंसिपल के आफिस के पास में वही रूम है जहां पर उसने होल किया था और वो तुननत उस रूम में पहुचता है और इसकूल से बाहर आता है जिसके बाद में बैक बाहर आता है और प्रिंसिपल को गोली मार कर केंडिस को प्रिंसिपल से बचाता है जिसके बाद दोनों अपने कार से वापिस शेयर की तरफ निकलते हैं और जाते समय रास्ते में बेक केंडिस को प्रपोस करता है लेकिन केंडिस की उंगली इतने ज्यादा सुजी हुई थी कि उसके उंगली में रिंग नहीं जाती और लास्ट सीन में हम यह देखते हैं कि पुलिस इसकूल तक पहुच जाती है जहां से कई सारे लोग मिलते हैं जो कि कैद थे और वे करता था टॉम में फेली अफवाव से उन्हें बस यह पता था कि कुछ बच्चे लोगों को मारते हैं और इन ख़दानों की गेरी खानों के अंदर रहते हैं लेकिन सच तो यह था कि एक प्रिंसिपल भूक और जान का ऐसा केल खेलता है जो कि बहुत ज़्यादा भयानक था I hope दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में मुझे बताएं और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्रेब नहीं किया हो तो सब्सक्रेब जरूर कर लिजे क्योंकि जल्दी कई सारे वीडि